जय साई राम। जय साई राम, नमस्कार। मैं Brij mohan suri स्वागत कर रहा हूं आपका आपके इस चैनल पे। आज मैं लेकर हाजिर हूं नया विषय। आप जानते हैं कि हम प्रतिदिन एक उपाय करते हैं। हम प्रतिदिन उपाय करते हैं जिससे कि हमारे नौ के नौ ग्रह उच्च के हो जाते हैं। ये उपाय सूर्य डूबने से पहले होना चाहिए। सूर्य डूबने के बाद किया गया उपाय हमें कर्म देता है, यानी धार्मिक संपन्नता देता है। परंतु सूर्य के बीच में जब हम करते हैं तो वह उपाय हमारे नौ ग्रहों को उच्च करता है और साथ ही साथ हमारे कर्म भी बनाता है। तो इसलिए सूर्य डूबने के बाद यदि कोई उपाय होगा बता दिया जाएगा। ये उपाय आप करें, प्रतिदिन बताया जाता है, प्रतिदिन करें, बहुत लाभ होगा। ये नहीं है कि आज सोमवार का बताया आप वही उपाय हर सोमवार करते रहिए। प्रत्येक सोमवार को अलग उपाय होता है, ग्रहों के अनुसार, नक्षत्र के अनुसार। तो आप कीजिए, आपको लाभ होगा। यदि आप जन्म कुंडली दिखाना चाहें वो भी दिखा सकते हैं। वैसे आपकी जन्म कुंडली में आपकी प्रत्येक समस्या का राज छिपा रहता है। आपकी जन्म कुंडली में आपकी प्रत्येक मनोकामना का राज छिपा रहता है। तो आप योग्य ज्योतिषाचार्य को दिखा सकते हैं, हमारे संस्थान में भी दिखा सकते हैं। फीस होती है, वो फीस आप पे करके अपनी जन्म कुंडली भेजेंगे तो देख दी जाएगी। तो आइए शुरू करते हैं आज का उपाय, आज का वीडियो।
जय साई राम। आज मैं आपको बताने वाला हूँ गुरुवार के उपाय के बारे में। 3 December 2020 को गुरुवार का दिन है और क्या उपाय करना है आपको मैं ये बताने वाला हूँ। ये उपाय आपको शक्ति प्रदान करेगा और गुरु के आशीष से लपालप भरने के कारण आपको बहुत अधिक लाभ की प्राप्ति होगी। जो उपाय गुरुवार किए जाते हैं वो बृहस्पति को उच्च का कर देते हैं और जब बृहस्पति उच्च का हो जाते हैं तो हमें बड़ी तेज़ी से लाभ मिलता है। आप लोगों को ये चैनल सब्सक्राइब कर लेना चाहिए क्योंकि आने वाले दिनों में बहुत सारे वीडियो आपको देखने को मिलेंगे जिसमें परिवार की सुख शांति से लेकर धन कमाना और बच्चों का सुख, यानी प्रत्येक क्षेत्र में लाभ के लिए वीडियो हम डालने वाले हैं। तो आज के वीडियो का जो उपाय है उसको समझ लीजिए, यानी गुरुवार को जो उपाय है उसको समझ लीजिए। चने की दाल और हल्दी का दान करने से आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। चने की दाल और हल्दी कितनी ली जाए ये आप पर निर्भर है, मात्रा आप पर निर्भर है। किसी गरीब को दे दीजिए जल प्रवाह कर दीजिए, धर्म स्थान में दे दीजिए। माथे पर हल्दी या केसर का तिलक लगाइए और दूध में हल्दी डालकर पीजिए। इससे बहुत अधिक लाभ आपको प्राप्त होगा। पूरे परिवार को कहिए कि हल्दी डालकर पिया करें, क्योंकि इससे भाग्य उदय होता है और हमें धन की प्राप्ति होती है और रास्ते में आने वाली रुकावटें दूर होती हैं। आज आपको मैं बताऊंगा कि जादू टोने से कैसे छुटकारा पाया जाए। आज मैं आपको बताऊंगा कि बुरी नज़र से कैसे बचा जाए। यदि आपको लगता है कि आपके परिवार पर काला जादू या किसी भी प्रकार का जादू किया जाता है और बार-बार किया जाता है, तो आप शिवलिंग पर चढ़ा हुआ जल अपने निवास पर लाकर उसका छिड़काव अपने निवास में प्रतिदिन कीजिए। इससे आप देखेंगे कि आपको ऐसी बुरी शक्तियों से राहत मिलेगी और आपका परिवार ऐसे संकटों से अपने आप उबरता रहेगा। लेकिन परमात्मा आपको इंडिकेशन जरूर देंगे, यानी आपका नुकसान होते होते रह जाएगा, जिससे आपको ये स्पष्ट दृष्टिगोचर होगा कि किसी ने कोई वार किया था, किसी ने कोई टोना किया था, परंतु क्योंकि आप जल का छिड़काव कर रहे थे तो वह जादू टोना आप पर असर नहीं कर सका। तो इस प्रकार यदि आप अपने परिवार को सुरक्षित रखना चाहते हैं और चाहते हैं कि परमात्मा की शक्तियां आपको विशेष आशीष देती रहें, तो आप इन सब को आराम से कीजिए, बहुत लाभ होगा।
जय साई राम, नमस्कार। मैं Brij mohan suri स्वागत कर रहा हूं आपका आपके इस चैनल पे। आज मैं लेकर हाजिर हूं नया विषय। आप जानते हैं कि हम प्रतिदिन एक उपाय करते हैं, हम प्रतिदिन उपाय करते हैं जिससे कि हमारे नौ के नौ ग्रह उच्च के हो जाते हैं। ये उपाय सूर्य डूबने से पहले होना चाहिए। सूर्य डूबने के बाद किया गया उपाय हमें कर्म देता है, यानी धार्मिक संपन्नता देता है, परंतु सूर्य के बीच में जब हम करते हैं तो वह उपाय हमारे नौ ग्रहों को उच्च करता है और साथ ही साथ हमारे कर्म भी बनाता है। तो इसलिए सूर्य डूबने के बाद यदि कोई उपाय होगा बता दिया जाएगा। ये उपाय आप करें, प्रतिदिन बताया जाता है, प्रतिदिन करें, बहुत लाभ होगा। ये नहीं है कि आज सोमवार का बताया आप वही उपाय हर सोमवार करते रहिए। प्रत्येक सोमवार को अलग उपाय होता है, ग्रहों के अनुसार, नक्षत्र के अनुसार। तो आप कीजिए, आपको लाभ होगा। यदि आप जन्म कुंडली दिखाना चाहें वो भी दिखा सकते हैं। वैसे आपकी जन्म कुंडली में आपकी प्रत्येक समस्या का राज छिपा रहता है। आपकी जन्म कुंडली में आपकी प्रत्येक मनोकामना का राज छिपा रहता है। तो आप योग्य ज्योतिषाचार्य को दिखा सकते हैं, हमारे संस्थान में भी दिखा सकते हैं। फीस होती है, वो फीस आप पे करके अपनी जन्म कुंडली भेजेंगे तो देख दी जाएगी। तो आइए शुरू करते हैं आज का उपाय, आज का वीडियो।
ओ।